में किस आधार पर समझौता हुआ है, क्या-क्या बातें हुई हैं, क्या संविदा हुई है, इस बात की चर्चा अक्सर हो रही है। लेकिन भीतरखाने में क्या बात हुई है ये कहना थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि दोनों के बीच में जो संविदा हुई है उसकी जानकारी न तो लालू प्रसाद यादव को है, न ही जगता सिंह जगता बाबू को है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर के जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें अब साफ नज़र आ रहा है कि जिस तरह से नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव के साथ अपने संबंधों को दिखाया था, इजहार किया था, उन सारी बातों के बीच जो स्थितियां हैं वो साफ बता रही हैं कि कहीं ना कहीं अब वो धीरे-धीरे खुल करके सामने आ रही हैं। सबसे पहली बात तो ये कि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव से राजनीति के गुर में काफ़ी तेज़ हैं और उस्ताद हैं। वहीं अगर लालू प्रसाद से उनका सामना होता है तो उस स्थिति में लालू प्रसाद उस्ताद हैं, लेकिन लालू प्रसाद को भी 2015 में कहीं ना कहीं झटका नीतीश कुमार के द्वारा दिया गया था। 2015 में चुनाव जीतने के बाद, मुख्यमंत्री की कुर्सी मिलने के बाद अचानक से 2017 में पाला बदल दिया था और इस पाला बदलने के बाद जो कुछ भी सामने आया था वो सब आपने देखा। लेकिन एक बार फिर से नीतीश कुमार जो साथ आए हैं तो उसके पीछे की रणनीति क्या है, ये बातें बार-बार अब चर्चा का विषय बनती जा रही हैं। साफ तरीके से आपको बता दें कि तेजस्वी यादव की इच्छा थी और तेजस्वी यादव के करीबियों की इच्छा थी कि अगर नीतीश कुमार तैयार हैं तो सत्ता में आया जा सकता है, लेकिन इन सारी बातों से कहीं ना कहीं इत्तेफाक नहीं रखते थे और इसके लिए उनके उन मन नहीं था न जगता बाबू का और न ही लालू प्रसाद यादव का, क्योंकि उन्हें इस बात का पता था कि अगर नीतीश कुमार के साथ आते हैं तो शर्त एक ही रहेगा कि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाएं। लेकिन सत्ता बहुत ज़रूरी होती है और सत्ता का ललक जो होता है उसके ललक में कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव ने अपने ही आइडियोलॉजी को चेंज कर लिया। लालू को हमेशा से नीतीश कुमार की नीयत पर शक रहा है। हालांकि तेजस्वी यादव के दबाव में भले ही उन्होंने इस बात को मान लिया है, लेकिन अब जो बातें सामने आ रही हैं उसमें कई तरह की बातें हैं। सूत्र बताते हैं कि लालू प्रसाद ने मंत्रिमंडल के गठन में भी तेजस्वी यादव के जो लिस्ट थे उस लिस्ट को ख़त्म करके अपने हिसाब से सारी लिस्ट बनाई थी और इस तरह का समायोजित किया था कि जिससे नीतीश कुमार तेजस्वी यादव पर हावी न हो सके और उनके जो मंत्रिमंडल हैं या उनके करीबी हैं उसमें सेंधमारी न कर सकें। क्योंकि नीतीश कुमार पर शुरू से आरोप लगता है कि नीतीश कुमार अपने साथियों के खेमे में सेंधमारी ज़बरदस्त ढंग से करते हैं। वहीं आपको बता दें कि 2020 के बाद तेजस्वी यादव ने ए टू जेड की बात कही और उस पर वो धीरे धीरे अमल भी करने लगे। आपको याद होगा कि हाल फिलहाल में जो उपचुनाव हुए हैं उसमें खास करके एक समाज ने उठ करके ज़बरदस्त ढंग से तेजस्वी यादव को सपोर्ट किया था और चुनाव में जिताने का पूरा पूरा प्रबंध भी किया था। इन सारी बातों को लेकर के एक बात सामने नजर आई कि तेजस्वी यादव का प्रभाव अन्य जो जातियां हैं उसमें भी बढ़ने लगी। लेकिन इस बीच में जिस तरह से उनके मंत्रिमंडल के एक सहयोगी कार्तिक मास्टर को बलि देना पड़ा, उन्हें मंत्रिमंडल से बाहर निकलना पड़ा, यहाँ तक कि तेजस्वी यादव को उनके विभाग को बदलने के लिए भी स्वीकृति देनी पड़ी, अंततः उन्हें रिजाइन करना पड़ा। इन सारी बातों को लेकर के कहीं ना कहीं ये बातें अब सामने आ रही हैं कि तेजस्वी यादव को कमज़ोर करने के लिए सारी रणनीति रची गई थी। इतना ही नहीं, इस बात को लेकर के जो नेता प्रतिपक्ष हैं विजय कुमार सिन्हा, उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा है कि तेजस्वी यादव को समाप्त करने के लिए ही नीतीश कुमार इस बार उनके साथ आए हैं, क्योंकि इस बार वो तीसरे नंबर की पार्टी हो गए थे और तीसरे नंबर की पार्टी होने के बाद वो लगातार रास्ता खोज रहे थे, तो भारतीय जनता पार्टी में सेंधमारी तो हो नहीं सकती थी, तो उनके लिए सबसे मुफीद जगह जो थी वो थी राष्ट्रीय जनता दल। अब जो वर्तमान स्थिति बनी है उसमें मोकामा में चुनाव होने हैं। अब इन सारी बातों को लेकर के जिस तरह की स्थितियां बन रही हैं उसमें खास करके कार्तिक मास्टर के मंत्रिमंडल से हटने के बाद, इस्तीफा देने के बाद भूमिहारों में काफ़ी रोष है। खास करके ये समाज खुल करके तेजस्वी यादव का समर्थन कर रहा था और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार चाहते हैं कि भूमिहारों का नेता एकमात्र उस पूरे एरिया में ललन सिंह रहें। अनंत सिंह के कुनबा को समाप्त करने के लिए पहले से ही चल रही है बात। इन उक्त बातों के साथ विजय कुमार सिन्हा ने नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। वहीं तेजस्वी यादव को उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा है कि जिस तरह से लालू प्रसाद ने सारे तरह से समायोजित करके मंत्रिमंडल का गठन किया था, जिसमें नीतीश कुमार की सेंधमारी नहीं हो सकती थी, लेकिन इन सारी बातों के बीच जो चीज़ें सामने आई वो स्पष्ट बता रही हैं कि तेजस्वी यादव अब बैकफुट पर हैं और नीतीश कुमार जिस रणनीति के तहत तेजस्वी यादव को साथ लाए थे उसे साधने में धीरे धीरे सफल होते नजर आ रहे हैं। ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव के लिए एक बड़ा अलार्म है। अगर वो नहीं संभलते हैं और लालू प्रसाद की रणनीति के साथ वो एक्शन में नहीं आते हैं तो नीतीश कुमार कभी भी उन्हें झटका दे सकते हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।